So guys welcome back to micro classes. हमारी मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी की BEd की क्लासेस चल रही हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है contemporary India and education. Contemporary India की यह सत्रहवीं क्लास है। आज का हमारा टॉपिक है सर्व शिक्षा अभियान। अब ये सरकार की तरफ से एक आंदोलन चलाया गया था, सर्व शिक्षा अभियान। ये क्या था, क्या विशेषता थी इसकी, क्या क्या उद्देश्य थे, वह सब अगर BEd एग्जाम की बात करें हम तो शॉर्ट क्वेश्चन में आता है और वेरी शॉर्ट में आता है। ये शॉर्ट और वेरी शॉर्ट में देखने को मिलता है, लॉन्ग क्वेश्चन में देखने को नहीं मिलता। इन दोनों यूनिवर्सिटी में, ये मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी मोस्टली ये शॉर्ट क्वेश्चन में आता है और शॉर्ट के अकॉर्डिंग ही इसे आज हम पढ़ेंगे। आज का हमारा टॉपिक है सर्व शिक्षा अभियान, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में SSA बोल देते हैं। SSA भी आपको लिखा हुआ मिल जाएगा वेरी शॉर्ट क्वेश्चन के लिए कि SSA की फुल फॉर्म बताओ, या फिर जो आपका प्रैक्टिकल वाइवा होता है उसमें SSA की फुल फॉर्म आपसे पूछ ली जाएगी। सरकार काफ़ी सारी योजनाएं चला रही थी प्राथमिक शिक्षा को बढ़ाने के लिए, सभी बच्चों तक पहुंचाने के लिए उस टाइम पर। तब ये कोई एक विशेष योजना तो नहीं है जो सरकार की तरफ से निकाली गई है, लेकिन ये एक जन आंदोलन था। लोगों को प्रेरित करने के लिए हमने एक आंदोलन छेड़ा है कि सभी को शिक्षा जरूर मिलनी चाहिए। जो भी हमारा समाज है, कोई भी समुदाय है, हर समुदाय तक इस आंदोलन को पहुंचा दो, सभी को शिक्षा जरूर मिलनी चाहिए। तो ये एक अभियान था, एक तरह से आंदोलन के रूप में आप इसे कह सकते हैं कि एक जनता को प्रेरित करने के लिए सरकार ने इसकी शुरुआत की थी। भारत को स्वतंत्रता 1947 में प्राप्त हो चुकी थी तथा संविधान 1950 में लागू हो चुका था। संविधान के अनुच्छेद 45 में क्या लिखा हुआ है कि संविधान लागू होने के 10 वर्षों के अंदर अंदर राज्य के मतलब भारत के सभी 14 साल के बच्चों तक प्राथमिक शिक्षा पहुंच जानी चाहिए। ये अनुच्छेद 45 में लिखा हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। उसके लिए उसके बाद सरकार ने और ज़्यादा योजनाएं और अभियान चलाई उस काम को ही करने के लिए। संविधान के अनुच्छेद 45 में शिक्षा के संदर्भ में निर्देश दिए हुए थे कि राज्य संविधान लागू होने के 10 वर्षों के अंदर अंदर 14 वर्ष के सभी बच्चों की निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था करेगा। जिस कारण सरकार ने प्राथमिक शिक्षा को प्रचारित प्रसारित करने के लिए अनेकों योजनाएं व अभियान चलाए, जिसमें से सर्व शिक्षा अभियान भी एक है। अब ये प्राथमिक शिक्षा को प्रचारित प्रसारित करने के लिए था। सर्व शिक्षा अभियान सबके लिए शिक्षा हेतु एक जन आंदोलन है। यह कोई योजना या फिर कोई एक्ट या कोई नीति नहीं है जो सर, केंद्र सरकार या राज्य सरकार अपनी तरफ से चला रही है। ये एक जन आंदोलन है, लोगों को प्रेरित करने के लिए था, जिसका उद्देश्य है विद्यालय गतिविधियों में सक्रिय सामुदायिक सहभागिता से सभी समुदाय एवं वर्गों को शिक्षा उपलब्ध कराना है।
अब केंद्र सरकार क्या करती है, योजनाएं चलाती है, जैसे कि हमारा मिड डे मील एक योजना है, केंद्र सरकार की तरफ से पूरी चलाई जाएगी, उसके लिए पैसा दिया जाएगा। इसके अलावा एक आरटीई एक्ट आया था, उसका मतलब भी यही था, 2009 में आया था कि सभी बच्चों को निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा मिले, लेकिन ये कानून था, एक्ट था, ये केंद्र सरकार ने पारित किया था ये संसद में। लेकिन ये जो सर्व शिक्षा अभियान है, ये एक आंदोलन है जो केंद्र सरकार ने लोगों को जागरूक करने के लिए, सभी वर्गों को शिक्षा मिले, सामुदायिक सहभागिता बढ़े, मतलब शिक्षा के क्षेत्र में ऐसा नहीं है सरकारी प्रयास कर रही है, लोग हैं जो लोग भी प्रयास करें कि सभी बच्चे को शिक्षा मिलनी चाहिए। तो इस हमारा जो ये उद्देश्य है ना कि सभी बच्चों को शिक्षा मिले, उसमें सामुदायिक सहभागिता, लोगों का भी समर्थन लेने के लिए, लोगों का भी सहयोग लेने के लिए इस आंदोलन की शुरुआत की गई थी। इसका उद्देश्य है छह से चौदह साल के सभी बच्चों को उपयोगी तथा अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना है। इस कार्यक्रम में स्त्री पुरुष असमानता, सामाजिक अंतर आदि को समाप्त करने की भी परिकल्पना की गई है कि सब लोग जब एक साथ खड़े होंगे और एक बात कहेंगे तो जो सामाजिक भेदभाव अंतर है वो भी समाप्त हो जाएगा। यह अभियान 2000-2001 में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने शुरू किया था। इसका उद्देश्य देश के हर बच्चे को शिक्षा देना था। सर्व शिक्षा अभियान का ये एक लोगो था, सर्व शिक्षा अभियान, सब पढ़े सब बढ़े, तो बच्चे वगैरह रैलियां वगैरह भी काफी निकाला करते थे इसके बारे में। तो ये एक आंदोलन था, न कि कोई सरकार द्वारा चलाया गया एक्ट या नीति, आंदोलन था। एक इनमें हल्का सा अंतर है, ये आप समझना। सर्व शिक्षा अभियान चलाने के क्या उद्देश्य थे या इसकी क्या विशेषताएं थी, आप यही लिख सकते हैं जो भी आपके पेपर में आता है। छात्रों की शिक्षा प्राप्ति में तेजी लाना, ये एक उद्देश्य था। समाज को शिक्षा के प्रति जागरूक करना, ये इसका मेन उद्देश्य था कि समाज को भी जागरूक करना शिक्षा के प्रति। ऐसा नहीं है कि हम योजनाएं चला रहे हैं, मिड डे मील चला रहे हैं, स्कूल चला रहे हैं, तो प्रलोभन देकर बच्चे आ रहे हैं स्कूल में, मिड डे मील वगैरह के खाना खिलाएंगे, पैसा देंगे, आ जाओ। लेकिन एक उद्देश्य ये भी था इसका, समाज के लोग जागरूक हो, समाज के लोग खुद कहें कि हमारे समाज में कोई भी बच्चा बिना शिक्षा लिए नहीं रहना चाहिए, लोग खुद कहें, तो लोगों को जागरूक करना ये एक आंदोलन का इसका उद्देश्य था, अभियान का। शैक्षिक गतिविधियों में सामाजिक गतिविधियों को जोड़ना, वही बात है, शिक्षा से समाज को जोड़ना, वही बात आ जाती है। सभी बच्चों के लिए वर्ष 2005 तक प्रारंभिक विद्यालय, शिक्षा गारंटी केंद्र, वैकल्पिक विद्यालय और बैक टू स्कूल शिविर की उपलब्धता कराना, मतलब 2005 तक सभी बच्चों को प्रारंभिक विद्यालय प्रोवाइड कराना, शिक्षा की गारंटी देना, अलग-अलग तरह के स्कूल 2005 तक सभी बच्चों को प्रोवाइड कराना।
वर्ष 2007 तक सभी बच्चों को पाँच वर्ष की प्राथमिक शिक्षा पूरी की जाए, मतलब वर्ष 2007 तक जितने बच्चे में प्राथमिक शिक्षा पूरी कर ले, कोई भी बच्चा न रहे। वर्ष 2010 तक आठ वर्ष की स्कूली शिक्षा सभी बच्चे पूरी कर लें। जीवन उपयोगी शिक्षा पर बल देते हुए संतोषजनक गुणवत्तापूर्ण प्रारंभिक शिक्षा पर बल दिया जाए। प्रारंभिक प्रारंभिक शिक्षा पर सभी सामाजिक वर्ग भेदों को समाप्त किया जाए, मतलब प्रारंभिक शिक्षा में जो कोई भेदभाव है उसे समाप्त कर दिया जाए। सन 2010 तक बीच में पढ़ाई छोड़ने वाले बच्चों की शून्य कर दी जाए संख्या, मतलब 2010 तक कोई भी ऐसा बच्चा नहीं बचे जो बीच में पढ़ाई छोड़ रहा है प्राइमरी, सभी बच्चे पूरी प्राइमरी एजुकेशन लेनी चाहिए। प्रारंभिक शिक्षा स्तर पर समस्त लिंग एवं सामाजिक श्रेणियों के भेदों को समाप्त कर देना है हमें। तो ये इस अभियान के उद्देश्य से, ये सर्व शिक्षा अभियान था, इसके उद्देश्य ये शॉर्ट क्वेश्चन में आता है और वेरी शॉर्ट में, इस वेरी शॉर्ट में तो दो तीन लाइन लिखनी होंगी आपको, शॉर्ट क्वेश्चन में ये दो पेज हैं, आप ये दोनों पेज लिख देना, आपका काम चल जाएगा। ये एक ये पेंसिल वगैरह से कुछ ही हल्का सा चित्र बना देना आप पे जैसा बने, अच्छे नंबर आपको मिल जाएंगे। ये एक आंदोलन था, सरकार की कोई एक विशेष ये योजना नहीं थी, सरकार इसे पारित कर रही है, केंद्र सरकार राज्य सरकार मिलकर, ये एक बस आंदोलन था जो सरकारों ने शुरुआत की थी इस आंदोलन की। तो ये ये बात ध्यान रखना, ये बारीक सा अंतर है दूसरी योजनाओं में और इसमें में योजनाएं थी, ये अभियान था, ये आंदोलन था। I hope Sarva Shiksha Abhiyan क्या था ये आप समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने बीएड ग्रुप, बीएड दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। बीएड की सभी सब्जेक्ट की इसी तरह से डेली रेगुलर क्लासेज लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.